अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। I hope आप सब अच्छे से होंगे और मैं भी यहाँ पे एकदम से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब आज है Sunday का दिन और मैं Sunday को ना आज सुबह सुबह ही उठ गई थी और मैंने कहा सुबह सुबह तो नहीं उठी ज़्यादा, आपको धूप देख के अंदाज़ा हो रहा होगा कि अभी सुबह सुबह का वक्त नहीं है ज़्यादा, लेकिन अभी मेरे हस्बैंड और बच्चे जो है ना वो सोए हुए थे, तो मैंने कहा कि सुबह सुबह उठ के जो है ना वो सारे कपड़े मैं वॉश कर लूँगी। लेकिन ना रात को सैटरडे तो सैटरडे नाइट पे इतना लेट हो गया, बच्चे भी इतना लेट सोए ना कि मेरे से फिर सुबह सुबह उठा ही नहीं गया, वरना मेरा प्लान था कि मैं सुबह छः बजे, पाँच बजे, छः बजे ना उठ के सारे कपड़े एक दफ़ा वॉश कर लूँगी। लेकिन फिर पता है क्या हुआ, जब मैंने नमाज़ पढ़ी ना तो फजर की नमाज़ के बाद ना मेरी बस नीयत ख़राब हो गई और मैं ना दोबारा से सो गई जाके। सब सोए हुए थे तो बस मेरा भी दिल ही नहीं किया उस टाइम सारा काम करने को ना, तो मैं सो गई और बस फिर उठते उठते जो है ना नौ बज गए। तो अभी जो है सारे सोए हुए थे तो सारे ग्यारह बजे, दस ग्यारह बजे ही उठते हैं, Sunday को थोड़ा लेट हो जाता है। तो मैंने कहा मैं उन लोगों के ना सब बच्चों के और अपने हस्बैंड के उठने से पहले मैं सारा जो है ना कपड़े शपड़े वॉश कर लूँ। और पीछे से जो बैक गली है ना वो भी आपको मैंने बताया था मैं तभी वॉश करती हूँ ना जब सारे कपड़े मैंने वॉश करने हो ना, तो फिर ही मैं पीछे से सारा वॉश करती हूँ। तो अभी जो कपड़े हैं ना वो वॉश किए काफ़ी दिन हो गए थे, क्योंकि मैं हाथ के हाथ ही कपड़े जो है वो धोते जा रही थी और मैं ना पीछे दो तीन दिन के लिए अपनी अम्मी की तरफ रहने के लिए गई थी, तो कपड़े इतने ज़्यादा हो गए थे ना कि मशीन लगाए बगैर गुजारा ही नहीं था, वरना मैंने हाथ से धो रही थी पिछले दिनों और वो अब इतने ज़्यादा कपड़े हो चुके थे। तो इसलिए ना कपड़े ना धोने की वजह से बैक गली भी नहीं धुल सकी थी और बैक जो वॉशिंग एरिया है ना सारा वो काफ़ी गंदा हुआ हुआ था। तो बस मैंने कहा कि ना मैं बच्चों के उठने से पहले पीछे से सारा वॉशिंग एरिया और ये जो सारी साइड वाली गली है ना ये भी मैं अच्छे से सारी वॉश कर देती हूँ। तो बस मैं जो है ना वो जल्दी जल्दी ये वॉश कर रही थी और मट्टी इतनी ज़्यादा थी, ये देखें मैं ना सारी पाइप से इस तरीके से मट्टी हटा रही थी। अक्सर तो मैं झाड़ू बिल्कुल पकड़ती नहीं हूँ ना जब, तो अक्सर अगर जब मैं रोज़ रोज़ धो रही हूँ ना तो फिर मैं तो इस तरह पाइप से मट्टी हटा देती हूँ और वाइपर लगा देती हूँ, बिल्कुल साफ़ हो जाता है। तो बस मैं पीछे कपड़े जो है ना कुछ तो मेरे धुल चुके थे और कुछ अभी रहते थे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कपड़े हुए हुए थे। और मैं अब आ गई हूँ किचन में और मैं कपड़े धोने से पहले ही जो है ना वो किचन के अंदर दूध भी चढ़ा गई थी और साथ में ना मैं आलू बॉयल होने के लिए भी रख गई थी ताकि बच्चे उठे ना तो आलू बॉयल हुए हों। और मुझे ना आज बनाने थे ब्रेकफास्ट में आलू के पराठे, तो मैंने कहा कि आलू के पराठों के लिए आलू बॉयल हुए हों ना तो फिर जल्दी जल्दी ज़रा टाइमली बन जाएंगे। और मैंने जो है ना पानी भी बिल्कुल लिटरली अभी आके पिया, मैंने सुबह का बिल्कुल पानी भी नहीं पिया हुआ था। मैं सुबह उठी ना तो बस काम काम देख के ना मैं इतनी ज़्यादा मेरा बस हो गया कि बस मैं फटाफट से काम कर लूँ बच्चों के उठने से पहले, क्योंकि बच्चे उठ जाएँ ना एक दफ़ा और मेरे मियाँ उठ जाएँ तो बस फिर नाश्ते की हो जाती है कि नाश्ता बना लूँ जल्दी जल्दी से। तो इसलिए मेरा था कि सारा जो है ना कुछ काम का हिस्सा जो है वो सुबह सुबह ही निपट जाए। तो अभी जो है ना मैंने कहा कि मैं किचन में आलू तो बॉयल हो गए थे और दूध भी बॉयल हो गया था और मैं जो है ना साथ साथ मैंने कहा कि मैं बर्तन भी धो, क्योंकि रात को जो है ना रात के कुछ बर्तन थे और लेट नाइट जो है ना वो बच्चों ने कुछ खाया था तो कुछ उसके भी बर्तन थे और बर्तन तो आपको पता है कि वैसे ही कितने ज़्यादा हो जाते हैं। तो बस रात को जो है ना मेरा बिल्कुल इतनी थकावट सी हो गई थी, पता नहीं क्योंकि मेरा दिल ही नहीं किया बर्तन धोने को, हालांकि मैं रात को सारे बर्तन वॉश करके सोती हूँ। तो बस वो भी मैंने सुबह पे छोड़ दिए थे कि सुबह सुबह जल्दी उठ के छः सात बजे या पाँच छः बजे धो लूँगी और बस सुबह भी मेरे से नहीं उठा गया।
तो बस अभी मैंने कहा कि ब्रेकफास्ट बनाने से पहले ना एक दफ़ा सारे बर्तन मैं अच्छे से वॉश कर लूँ, क्योंकि बर्तन वॉश हुए ना, सिंक वॉश हो तो फिर मैं तभी नाश्ता बनाती हूँ, तभी मुझे अच्छा लगता है नाश्ता बनाना, सिंक सारा बर्तन वॉश हुए हों। तो अभी जो है ना वो मैं बच्चों के लिए बना रही थी यहाँ पे लस्सी, क्योंकि अभी मैंने नाश्ता नहीं बनाया था, लेकिन सबको जो है ना वो उठते साथ ही थोड़ी सी भूख लग गई थी। और <laughs> हाउस वाइफ का या मदर का तो बिल्कुल ना पूछे, वो बेचारी सुबह तीन चार घंटे से पहले उठ के सबसे पहले काम कर रही हो, लेकिन उसको भूख नहीं लगती है बेचारी को ना। तो वो सारे काम कर रही थी, लेकिन बच्चे और मियाँ जैसे ही उठते हैं ना उनको फ़ौरन से भूख लग जाती है। तो मैंने ना इसलिए दही की लस्सी बना के दी, और दही की लस्सी जो है ना पिए हुए काफ़ी अरसा हो गया था, मतलब काफ़ी कोई दस पंद्रह दिन तो हो गए होंगे, बीस दिन के हमने ना दही की लस्सी नहीं बनाई थी। तो आज ना मेरा इतना दिल चाहा कि दही की लस्सी बनाऊँ मैं, तो मैंने ना पहले ही नाश्ते से बच्चों को ना बना के पिला दी थी। और आपको पता है इतना हब्स लग रहे हैं ना आजकल, इतने ज़्यादा हब्स के दिन हैं, और बारिश जो है ना हमारे वाले एरिया में तो बिल्कुल हो ही नहीं रही है। हम इधर उधर सब सुनते हैं कि बारिश हुई है बारिश हुई है, लेकिन हमारे ना एरिया में बहरिया वाली साइड पर बादल आते हैं और चले जाते हैं, और पता नहीं क्या ऐसा पता नहीं नज़र लग गई है कि ना हमारे यहाँ पे एरिया में ना बिल्कुल बारिश ही नहीं हो रही है। तो इतना हब्स लगा हुआ था ना, तो इसलिए मैंने बच्चों को ना पहले ही लस्सी बना के दे दी। और अभी यहाँ पे आलू बॉयल हो गए थे, मैंने छील के जो है ना फटाफट से इसके अंदर मैंने कहा सारे मसाले वसाले डाल दूँ। और मैंने ना इसके अंदर थोड़े से चिली फ्लेक्स भी डाले थे, बस मेरा दिल कर रहा था कि मैं चिली फ्लेक्स डालूँ। तो यहाँ ना मेरा सूखा धनिया जो है वो पीस के डालने लगी, लेकिन मुझे याद आया कि मैंने वो मसाले वाली डिब्बी में ना कल लहसुन अदरक थोड़ा सा पीसा था, तो वो मैंने फ्रीज़र में उसी तरह रख दिया था। तो बस फिर मैंने इसी तरह हाथ से ही थोड़ा सा ना मसल के डाल दिया, क्योंकि ना हुरिया जो है ना मेरी सबसे छोटी, जो छोटू छोटू वाला बच्चा है वो ना खाती नहीं है, थोड़ा सा भी सूखा धनिया ज़ीरा इस टाइप की चीज़ आ जाएगी ना तो वो फिर खाती नहीं है। तो मैंने फिर बिल्कुल थोड़ा सा सूखा धनिया डाला था इसके अंदर, क्योंकि ना उसकी बड़ी अच्छी खुशबू और टेस्ट आ जाता है। तो बस अभी यहाँ पे जो है ना मैंने फटाफट से आलू के पराठे बना लिए थे और साथ में दही था। बच्चे, मैं कोई रायता शायता नहीं बनाती हूँ, बस दही होता है सिंपल, और बच्चे दही के साथ लगा के ना आलू के पराठे खा लेते हैं। बस अभी यहाँ पे ना साढ़े ग्यारह बजे का टाइम हो गया और मैं सबको बहुत भूख लगी थी और मैं फटाफट से पराठे बना रही हूँ कि ना फ़ौरन से मेरे हस्बैंड मेरे पास आया और उन्होंने बताया कि हादिया हुरिया ने जो है ना वो कितनी बड़ी गड़बड़ की है और कितना उल्ट उल्टा जो है ना वो काम किया है। तो मैं उनसे पूछ रही थी तो बच्चों ने जो है ना वो बहुत गड़बड़ कर दी और नाश्ते के टाइम पे ना सबका मूड ख़राब हो गया। बच्चे जो है ना वो आपकी तवक्को से ना कोई उल्टी काम करते हैं, मतलब नाश्ते के टाइम पे सबका मूड ख़राब हो गया और बच्चों को भी काफ़ी डांट पड़ी, लेकिन ना इतनी ज़्यादा तो डांट नहीं पड़ी, लेकिन डांट मुझसे बहुत ज़्यादा पड़ी। बच्चों ने जो है ना वो कोई गेम खेलते हुए हादिया हुरिया ने ना पैसे कटवा दिए और अदनान के ना क्रेडिट कार्ड से पच्चीस सौ के करीब पैसे जो है ना वो कट गए। तो हादिया हुरिया से हम पूछ रहे तो वो कह रही थी कि हमने कोई गेम नहीं की और ना बच्चे खुद से कोई गेम कर रहे थे और उनको नहीं पता उन्होंने कौन सी सब्सक्रिप्शन का किस गेम में कोई बटन उन्होंने दबाया और वो ना क्रेडिट कार्ड से पैसे वहाँ से कट गए। तो ना मेरे से इस टाइम पे बच्चों को ना अच्छी खासी डांट पड़ रही थी। और हमारे घर में ना बच्चों को मारता कोई भी नहीं है, अदनान भी जो है ना वो बस थोड़ा बहुत डांटते हैं और थोड़ा बहुत डांट के जो है ना वो हंसना शुरू कर देते हैं। तो ज़्यादा डांटने वाला जो रोल है ना वो मैं ही अदा करती हूँ, क्योंकि जो उनके बाबा है ना वो बस थोड़ा सा डांट के तो थोड़ी देर बाद उनका मूड बिल्कुल ठीक हो जाता है और वो हंसने लग जाते हैं। और बच्चे फिर जो होते हैं ना वो इस चीज़ को बहुत लाइट ले लेते हैं कि कोई बात नहीं, पापा ने इसके बाद हंसना शुरू हो जाना है। तो मैं थोड़ा सा जो हूँ ना वो सख्त हो जाती हूँ इस मामले में और थोड़ा सख्ती से बच्चों को थोड़ा सा डांटती हूँ ताकि उनको आइंदा के बाद जो है ना इस चीज़ का अंदाज़ा रहे कि उन्होंने ये वाला गलत काम नहीं करना। तो बस बच्चों के ना इस काम और इस हरकत की वजह से ना नाश्ते के टाइम पे सारा मूड ऑफ हो गया। और अभी जनाब जो है ना मेरे हस्बैंड जो है मैंने उनसे बोला कि आज झाड़ू ला दें, पुराने वाला झाड़ू जो है ना वो बिल्कुल टूट गया था। मैं पिछली वीडियो में भी आपको दिखाया था, मैंने उसके ऊपर सारी टेप वगैरह रैप की थी तो लेकिन वो बिल्कुल अब काम नहीं दे रहा था। तो वो झाड़ू लेके आए ना तो वो डस्टर ले आए, डस्टिंग करने वाला ना, तो उसके ऊपर बड़ा अच्छा लिखा हुआ था अनब्रेकेबल ना। तो मैंने कहा ये तो बड़ा ज़बरदस्त झाड़ू आ गया कि अनब्रेकेबल, टूटेगा ही नहीं। लेकिन वो जो है था ना वो ये डस्ट झाड़ने वाला था। तो बस मैंने फिर उनको दोबारा भेजा और दोबारा से फिर वो वही वाला झाड़ू ले आए। लेकिन ना ये वाला झाड़ू थोड़ा सा पायदार है क्योंकि इसका जो ऊपर वाले सारा हैंडल था ना वो लकड़ी का बना हुआ है। जो मेरे पास पिछले दोनों ये इस तरह के फूल झाड़ू थे ना उनका प्लास्टिक का वो हैंडल था और वो बार बार टूट जाता था। तो I hope कि ये थोड़ा सा ज़्यादा अरसा निकल जाए, एक महीना तक निकाल जाए, वरना दस पंद्रह दिन बाद ही जो है ना वो उसका पाइप वाला हैंडल टूट जाता था। तो बस यहाँ पे जो है ना बच्चों को नाश्ता वाश्ता करवाने के बाद कपड़े भी तकरीबन मेरे साथ साथ मैं धोती जा रही थी और यहाँ पे मैंने लास्ट जो है ना वो मशीन के अंदर डाल दिया था स्पिन होने के लिए। और मैंने कहा हाथ ही हाथ बैग भी धो लूँ क्योंकि फिर ना शाम को इतनी थकावट हो जानी है कि मेरा बैग धोने को बिल्कुल बच्चों के दिल नहीं करना और बच्चों के स्कूल भी जो है ना बस अब शुरू होने वाले हैं। तो बस यहीं पे एंड करते हैं आज के व्लॉग को। I hope आपको आज मेरी सुबह की Sunday की रूटीन पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल को न्यू विजिट कर रहे हैं ना तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और मेरे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर जो है ना वो कंप्लीट करवा दीजिए और वॉच टाइम भी। तो चलिए इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।